दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग सेटअप करने वाले हैं तीन मॉनिटर के साथ में एक बेहतरीन सेटअप जिस पर आप Stock Trading कर सकें, वो भी Renewed Mini PC के साथ में, क्योंकि आप लोगों के कई सारे कमेंट आते रहे हैं कि Renewed पीसी के साथ में हम लोग Stock Trading का काम कर सकते हैं क्या, कितने मॉनिटर कनेक्ट कर सकते हैं, इन सब के बारे में पूरी डिटेल से वीडियो होने वाली है। बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है। क्या हम इस पर Stock Trading कर सकते हैं, कितने मॉनिटर कनेक्ट कर सकते हैं, सब कुछ हम लोग इस वीडियो के अंदर जानेंगे, कनेक्ट करके देखेंगे, चला करके देखेंगे कैसे कनेक्ट होगा, उन सब के बारे में हम लोग जानेंगे। बस जानने समझने के लिए वीडियो के साथ अंत तक बने रहें। बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है। वीडियो पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को लाइक भी कर दिया करें, शेयर भी कर दिया करें, क्योंकि आप लोगों के लिए बहुत मेहनत होती है। आइए दोस्तों आगे हम लोग समझते हैं कि वो कौन-कौन से पीसीस है जिसके अंदर हम लोग ट्राई करने वाले हैं, किसमें हम लोग करें। तो यहां पर हमारे पास तीन पीसीस है, तीनों ही मिनी पीसीस है, तीनों ही Renewed हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें यहां पर तो यह है जो पहला, यह है आसूस का। इसके अंदर अगर हम बात करें कि, कि कितने हम मॉनिटर को जो है हम कनेक्ट कर सकते हैं, तो यहां पर एक आपको HDMI मिलता है और एक जो है USB टाइप सी मिलता है जिससे आप मॉनिटर आउट कर सकते हैं। तो HDMI से तो चलो हम कर लेंगे, लेकिन USB टाइप सी से डिस्प्ले आउट लेने के लिए हमें USB type C to HDMI या फिर VGA पोर्ट कन्वर्टर की हमें जरूरत पड़ेगी, जो कि अभी फिलहाल हमारे पास नहीं है, तो इसके साथ हम नहीं कर सकते। दूसरे पीसी की बात करें तो यह है एचपी का एलाइट डेस्क मिनी पीसी, जिसकी अगर हम कनेक्टिविटी की बात करें तो यहां पर आपको मिल जाता है दो, इसके अंदर डीपी पोर्ट मिलता है, दो डिस्प्ले पोर्ट मिलता है और एक वीजीए पोर्ट मिलता है। तो एक वीजीए पोर्ट से डायरेक्ट जो है आप लगा सकते हैं और दो से डायरेक्ट लगाने के लिए डीपी पोर्ट वाला मॉनिटर होना चाहिए, अगर नहीं है तो आपको कन्वर्टर लेना होगा। जैसे कि इस तरीके का कन्वर्टर आप देख पा रहे हैं, यहां पर डीपी है, डीपी से देकर के यहां पर जो है आप आउटपुट में HDMI ले लेंगे। इस तरीके से कन्वर्टर आपको लगाना होगा दो, और एक वीजीए से डायरेक्ट जो है आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो इस पीसी से भी यानी कि HP Elite Desk से भी जो है आप तीन पीसी को कनेक्ट कर पाएंगे। अगर हम बात करें है लेनोवो का थिंक सेंटर, इसके अंदर अगर हम बात करें तो इसके अंदर तीन जो है आपको डीपी पोर्ट मिलता है, तीनों के तीनों ही डिस्प्ले पोर्ट हैं, तीन डिस्प्ले इससे जो है आप कनेक्ट कर सकते हैं बिल्कुल भी। इसके लिए जो है आपको जरूरत पड़ेगा यही कन्वर्टर की, जो कि डीपी टू HDMI, क्योंकि हमारे पास जो मॉनिटर है वो HDMI वाला है, वीजीए वाला भी है, लेकिन फिर भी जो है हम इसको लेनोवो को टेस्ट करते हैं इसके अंदर। बाकी आप कहेंगे तो एचपी को भी हम लोग अलग वीडियो के अंदर जो है टेस्ट करेंगे, कैसे सेटिंग्स करना है उन सब के बारे में हम लोग जानेंगे। तो इन दो पीसीस को हम साइड रखते हैं, इसको हम बाद में फिर कभी टेस्ट करेंगे। अभी फिलहाल इसके लिए हमें जो कन्वर्टर की जरूरत पड़ेगी वो इस तरीके से तीन हमें डीपी टू HDMI कन्वर्टर की जरूरत पड़ेगी। एक मैं पहले से यूज कर रहा था और दो मैंने मंगवाया है सेम ब्रांड का, क्योंकि ये ठीक ठाक चल रहा है, बिल्कुल भी कोई प्रॉब्लम नहीं आई। तो यहां पर जो है दो हम यूज करेंगे। इस तरीके से तीन कन्वर्टर हमारे पास हो गया। तो दोस्तों इसको कनेक्ट करने के लिए जो है हम यहां पर HDMI केबल भी हमने रख रखा है और ये रहा मिनी पीसी और एक हमारा जो मेन मॉनिटर है इसको हम लोग कनेक्ट कराएंगे और उसके अलावा दो मॉनिटर्स को हम लोग और कनेक्ट कराने वाले हैं। कनेक्ट करके फिर जो है हम आपसे मिलते हैं।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं इस तरीके से हमने सेटअप को पूरा कनेक्ट कर लिया है और ये रहा सामने आपका लेनोवो का ThinkCentre Mini PC और इससे जो है एडॉप्टर लगा करके, कन्वर्टर लगा करके हमने तीनों के तीनों मॉनिटर को जो है हमने कनेक्ट कर दिया है और तीनों ही 27 इंच का है। एक है सैमसंग यहाँ पर और ये है जेब्रोनिक्स का जो सबसे पुराना हमारा मॉनिटर है, 27 इंच का पहला मॉनिटर है, करीब करीब 4 साल के आसपास हो गया। अब ये क्वालिटी नहीं मिल पा रही है, लेकिन ये बहुत अच्छा रहा है। बाकी यहाँ पर एसर है जो बहुत ही सस्ते हैं सारे के सारे, थोड़ा सा सैमसंग महंगा है, बाकी 10 से ग्यारह हजार के आसपास में मिल जाते हैं। ये थोड़ा, ये भी करीब बारह तेरह हजार के आसपास ही मिलता है। तो इस तरीके से ये तीन सेटअप है, आप कोई भी साइज लगा सकते हैं। अब हम इसको ऑन करते हैं, देखते हैं इसका मेन जो स्क्रीन है कौन सा ऑन होता है और क्या-क्या हमें सेटिंग करने की जरूरत पड़ती है, वो सारा कुछ आपको डिटेल्स देंगे। और बाकी वायरलेस कीबोर्ड माउस हमने यहाँ पर लगा रखा है लॉजिटेक का मिनी, जो अक्सर हम लोग इसको यूज करते हैं। आइए ऑन करते हैं, देखते हैं क्या-क्या प्रॉब्लम आ रही है। एसर आ गया है, जेब्रोनिक्स नो सिग्नल, HDMI क्या कंडीशन बन रहा है, डिस्प्ले, डिस्प्ले हमने पीसी को ऑन नहीं किया, पीसी को ऑन कर लिया। अब देखते हैं, ये रहा मास्टर मॉनिटर, फिलहाल ये ऑन हो रहा है। फिर देखते हैं क्या सेटिंग की जरूरत पड़ती है। इस तरीके से देख सकते हैं दोस्तों, ये तीनों के तीनों जो मॉनिटर हैं एक साथ काम कर रहे हैं, एक ही डिस्प्ले आ रहा है, लेकिन ये सीक्वेंस में नहीं है। अभी मैं इधर लेकर के जा रहा हूं तो हमारा कर्सर यहां पे चला जा रहा है, उसके बाद जो है और जब उससे आगे लेकर के जा रहे हैं तो ये यहां पर आ रहा है। तो थोड़ा सीक्वेंस डिस्टर्ब है इसका। बाकी इसको सीक्वेंस में लेने के लिए आप चाहें तो आप यहां से इन पोर्ट्स को इधर उधर करके भी कर सकते हैं, लेकिन हम सेटिंग से करेंगे ताकि सेटिंग को हम लोग समझ सकें। यहां पर डिस्प्ले सेटिंग पर आप जाएंगे और यहां पर आप देख पा रहे हैं ये एक्चुअली 1 2 3 ऐसे सीक्वेंस में दिया हुआ है। तो यहां से अगर हम इसको 1 मानते हैं तो यहां से हम लेकर के जा रहे हैं जब सेकंड पर, तो ये वहां पे चला जा रहा है। ये जो है अभी फिलहाल अगर हम इसको, इसको पकड़ करके माउस को क्लिक रखते हुए हम इधर से उधर से कर सकते हैं इस तरीके से। अब देखते हैं यहां पर अगर हम लेकर के जा रहे हैं इस तरीके से, इसको अप्लाई करके देखते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप देख सकते हैं बिल्कुल भी सीक्वेंस में ये हो गया है पूरा का पूरा। इधर हम लेकर के माउस को जा रहे हैं तो इस वाले मॉनिटर में, जस्ट इधर आ रहे हैं तो इस मॉनिटर में, और इधर आ रहे हैं तो इस मॉनिटर के अंदर हम लोग आ जा रहे हैं। बिल्कुल सीक्वेंस में ये सेट हो गया है। ये सेंटर में जो है मास्टर मॉनिटर हमने रखा हुआ है ताकि इस पे हम सारा काम कर सकें। इस तरीके से जो है आप इसको सेट कर लेंगे, बहुत ईजी है, कुछ भी ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है। इस तरीके से सेट हो गया।
अब जरूरत होती है हमें अलग-अलग टास्क पे काम करना, तीनों पर अलग-अलग विंडोज को ओपन करना है। बहुत ही सिंपल है, कुछ नहीं करना है आपको। यहां पर हम आ जाते हैं, चूंकि इसके अंदर क्रोम हमने इंस्टॉल नहीं किया है। मान लीजिए यूट्यूब पे आ जाते हैं, यूट्यूब डॉट कॉम पर एक टास्क को हमने यहां लिया, दूसरे को जो है हम इस पर लेकर के आ जाते हैं। यहां से इस पर भी हम यूट्यूब खोल लेते हैं, यूट्यूब ओपन हो गया। और एक और जो है हम बनाते हैं और इसको जो है हम इस पर लेकर के आ जाते हैं। यहां से तीनों पर यूट्यूब आ गया, आप देख सकते हैं तीनों पर अलग-अलग तरीके से काम कर सकते हैं। अब जो है हम यहां पर कुछ प्ले करने की कोशिश करते हैं, अलग-अलग प्ले करने की कोशिश करते हैं और देखते हैं क्या होता है, कैसे प्ले हो रहा है। तो दोस्तों इस तरीके से देख सकते हैं बिल्कुल कमाल का परफॉर्मेंस दे रहा है। एक्चुअली इसका जो परफॉर्मेंस है आपके इंटरनेट पर डिपेंड करेगा कि आपके यहाँ इंटरनेट कैसा चल रहा है। इस तरीके से देख सकते हैं दोस्तों अलग-अलग रिपोर्ट सभी मॉनिटर्स पर बिल्कुल अलग-अलग चल रहा है, बिल्कुल किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं आ रही है। आप चाहें तो आप इसको अंदर जो है मल्टीटास्किंग भी कर सकते हैं, वो भी हमने करके देखा, बिल्कुल अलग-अलग सभी इस पर जो है हमने अलग-अलग टास्क भी ओपन करके देखा है, बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं आ रही है। एक तरफ आप रिपोर्ट देख रहे हैं, दूसरी तरफ आप चाहें तो कोई और काम कर सकते हैं, इसके अंदर बिल्कुल भी दिक्कत नहीं हो रही है। ये जो कॉन्फ़िगरेशन है इस पीसी का, ये i5 6 generation के साथ में है और ऐसा परफॉर्मेंस दे रहा है। तो आप समझ सकते हैं किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं आ रही है। हर लेवल से हमने इसको चेक किया हुआ है और बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आ रही है। मात्र बारह से साढ़े बारह हजार रुपए ही आप जो है दे करके और एक अच्छा सा ट्रेडिंग पीसी जो है आप बना करके, ये सेटअप बना करके आप जबरदस्त तरीके से कर सकते हैं। इस तरीके से बिल्कुल भी दिक्कत होने वाली नहीं है। और इसी तरीके से आपका गेमिंग पीसी भी बनता है, उसका सेटअप भी इसी तरह लगता है, लेकिन उसके अंदर ग्राफिक की जरूरत होती है। लेकिन यहां पर Stock Trading के लिए किसी भी ग्राफिक की जरूरत आपको नहीं है और डायरेक्टली जो है आप इस तरीके से सेटअप करके और आप Stock Trading का काम कर सकते हैं। मात्र बारह हजार रुपए का सीपीयू है, मॉनिटर आपकी मर्जी, जो मर्जी वो लगा सकते हैं, चाहे तो आप 27 इंच, 24 इंच या फिर 22 इंच, जो आपकी मर्जी है वो आप जो है लगा सकते हैं। तो इस तरीके से जो है आप इस सेटअप को बिल्कुल भी रेडी कर सकते हैं और मजा आ गया, वाकई में मजा आ गया। और हमने अलग-अलग टास्क पर अलग-अलग तरीके से इसको चेक करके देखा है, बिल्कुल भी दिक्कत होने वाली नहीं है। इसको लेकर के मात्र बारह हजार से साढ़े बारह हजार के बीच में मिलता है। ये वेरिएशन होता रहता है हमेशा और इस तरीके से जो है आप Stock Trading कर सकते हैं, बिल्कुल मजा आ जाने वाला है आपको। तो दोस्तों ये सेटअप, ये वीडियो आपको कैसा लगा, ये इंफॉर्मेशन आपको कैसा लगा, प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। इसी प्रकार की तमाम वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल के साथ बने रहें, क्योंकि मैं इस टाइप की तमाम वीडियोस लेकर के आता रहता हूं जो आपके लिए काफी हेल्पफुल हो सकती है। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।